चलिए दोस्तों, स्वागत है आपका सेशन नंबर दो सेशन नंबर दो में। और सेशन नंबर एक आपने अगर नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे word power made easy session exercise के नाम से फोल्डर होगा, आप उसे देखिए। और अगर आपने word power made easy की पूरी सीरीज नहीं देखी है सेशन वाली, तो आप उन्हें भी देखिए, बारह वीडियो आपको बड़ा आनंद आएगा। उसके बाद ही आप यहाँ पे आइए, ठीक है। चलिए अब देखिए पहली एक्सरसाइज करते हैं सेशन नंबर दो की। सबसे पहले अब मैंने बताया था आपको, आप शुरू करिए तो आप देखेंगे सारे वर्ड मैं आपको उस वीडियो में बता चुका हूँ जो आप वीडियो हैं। चलिए ईगो माने क्या होता है, सेल्फ होता है, ईगोसेंट्रिक। अब देखो ईगो माने तो सेल्फ था, सेंट्रिक मतलब जो अपने बारे में ही पूरी तरह से सेंटर, मतलब पूरी तरह से फिक्स हो अपनी डिजायर पे, नीड्स पे, है ना, अपनी इच्छाओं पे, अपनी आवश्यकताओं पे। एल्ट्रुइज्म, देखो एल्ट्रुइस्ट माने क्या था, परोपकारी था। एल्ट्रुइज्म क्या हो गया, परोपकार हो गया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, उसका सब्जेक्ट हो गया, बन गया नाउन बन गया, ठीक है। चलिए अब देखिए टू अल्टरनेट, टू अल्टरनेट माने क्या होता है, बदलाव होता है, ठीक है, ठीक। चलिए टू अल्टरनेट माने क्या होता है, बदल बदल के, यानी कि एक दिन काम करना और एक दिन नहीं करना, यानी कि अल्टरनेट डे, एक एक दिन छोड़ के। तो सारे आपको पढ़ा चुके हैं। टू अल्टर माने होता है चेंज, बदलाव, और अल्टरकेशन माने क्या था, झगड़ा। अब आप मिला लीजिए। One is excessively fixated on his own desire needs C T C, एक ऐसा बंदा जो एक्सेसिवली बहुत ज़्यादा फिक्स होता है अपनी खुद की डिजायर और नीड्स आवश्यकताओं। तो आपको बताया था जो पूरी तरह से सेंट्रिक है, ईगोसेंट्रिक बंदा। टू चेंज, टू चेंज का क्या होगा भाई, चेंज का जो रूट वर्ड था वो एल्टर था, आपको पता है, तो टू एल्टर हो जाएगा। आर्ग्यूमेंट माने क्या था, बहस था, बहस मतलब लड़ाई झगड़ा, तो ये क्या हो जाएगा, एल्टरकेशन। एल्टर माने क्या था, दूसरा केशन, आप ऐसे याद रखो कहीं क्या कर रहा है, तो कहीं क्या कर रहा है मतलब झगड़ा कर रहा है। अगला देखिए one's concept of one self, मतलब एक किसी ऐसे का कॉन्सेप्ट जो वन सेल्फ उसी तक सीमित रहता है, तो ये क्या हो जाएगा, one's concept of one self, ये रूट वर्ड्स ईगो, ईगो मानी तो सेल्फ था। अब देखिए आगे देखिए to take one skip one, मतलब ए टू टेक वन एक दिन करना, एक दिन स्किप वन एक को छोड़ देना, है ना, तो ऐसा चलता रहेगा तो अल्टरनेट हो जाएगा। देखो रूट वर्ड और ये वर्ड मैं आपको पहले ही बड़े आसानी से ना समझा चुका हूँ। अगर आपको लग रहा है मैं तेज पढ़ा रहा हूँ तो आप एक काम करें, इस वीडियो को यहीं पे रोकें, आप पहले उन बारह वीडियो को देखें, फिर आपको बड़ा धीमा लगेगा ये जो मैं बता रहा हूँ। आगे देखिए philosophy of putting another welfare above one's own, तो फिलोसफी माने सिद्धांत, ठीक है, हिंदी लिखिए। पुटिंग एनोदर्स वेलफेयर मतलब दूसरे के कल्याण को का एबव वंस ओन, अपने से ऊपर रखना, मतलब दूसरों के कल्याण करने का जो सिद्धांत होता है वो हम क्या कहते हैं, एल्ट्रुइज्म कहते हैं, यानी परोपकारिता, ठीक है। तो आपको ये मिल गया, तो एल्ट्रुइज्म नंबर तीन से मिल जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए अगली एक्सरसाइज, चलिए एक्सरसाइज नंबर दो पे चलते हैं। और एक्सरसाइज नंबर दो यहाँ पे भी आपको मैच करने हैं। तो देखो ईगोमेनियकल आपको बताया था, मेनिया माने पागल होता है, ईगोमेनियकल अब क्या होता है, ईगोसेंट्रिक था, उससे भी एक कदम आगे है, जो केवल अपने बारे में पूरी पागल हो गया, अपने बारे में ही काम कर रहा है, अपने बारे में गा रहा है, अपने लिए जी रहा है, ठीक है, क्लियर हुआ। तो जो इगोटिस्ट था, इगोइस्ट था, इगोसेंट्रिक था, ये उनका भी था हुआ है, यानी मतलब इन सबसे भी आगे।
सॉरी। अगले देखिए एल्ट्रुइस्टिक। अब देखिए एल्ट्रुइस्टिक जो एल्ट्रुइस्ट था और एल्ट्रुइस्टिक ये दोनों एक जैसे हैं, जिसके पीछे आईसी होता है वो सब एडजेक्टिव हो जाते हैं, ठीक है। चलिए अल्टरनेटिव तो आपको पता है इसका क्या था, चॉइस था, ऑल्टरनेट क्या था, ये एक एक दिन छोड़ के, ठीक है। अब देखिए अल्टरेशन, अल्टरेशन माने क्या होता है, अल्टरेशन माने क्या होता है, बदलाव होता है, ठीक है, ये चेंज। और अल्टर ईगो माने क्या था, घनिष्ठ मित्र था। अब मैं रूट वर्ड नहीं बताऊंगा, बार बार कह रहा हूँ, आप पहले उन बारे वीडियो को देखिए। अल्टरनेट, अल्टरनेट भी आपको पता है, चलो मिलाते हैं। ए चेंज, तो ए चेंज क्या है, ए चेंज, ए चेंज बताइए, ए चेंज किससे मिलेगा, ए मिलेगा हमारा एल्ट्रेशन से, बदलाव से। अदर पॉसिबल मतलब दूसरी पॉसिबिलिटी आपके पास है, तो ये क्या हो जाएगा, अल्टरनेट हो जाएगा। ऐसे समझिए, मान लीजिए मेरे पास कोई एक प्लान है वो फेल हो गया, तो मैं कहूँगा मेरे पास अल्टरनेट प्लान है, मतलब दूसरी पॉसिबिलिटी है इस काम को करने की। इंटरेस्ट वेलफेयर ऑफ अदर, दूसरों के, अ, कल्याण में जो इंटरेस्ट रहता है उसे हम क्या बोलते हैं, अल्ट्रुइस्टिक। वंस अदर सेल्फ, जो अपने जैसा दूसरा हो, कहने का मतलब घनिष्ठ मित्र, इसकी मीनिंग क्या है, alter ego. A choice, a choice पे आप जाओगे तो चॉइस की मीनिंग क्या है, अल्टरनेटिव। और मॉर्बिडली ऑब्सेसिव, देखो इसकी हिंदी लिखिए, मॉर्बिडली ऑब्सेसिवली माने होता है बहुत ज़्यादा पागलपन, ठीक है, ऑब्सेसिव बंदा। तो इसका क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा ईगो मैनिएकल, ठीक है। चलिए अगली एक्सरसाइज में चलिए इस सेशन की हम एक्सरसाइज नंबर तीन पे आ गए हैं। अब आप इसमें देखेंगे यस और नो करना बड़ा आसान है भैया, तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप देखो वर्ड याद करना ही सब कुछ नहीं है, वर्ड को समझना भी बहुत कुछ है। बस यही किताब ये बताती है, ब्रह्मास्त्र बुक में हर वीडियो में बताता हूँ। चलिए तो पहला बोल रहा है कि is rejection usually a blow to one's ego. बोला है कि रिजेक्शन माने क्या, जो मना कर देना, वो आमतौर पर ये बिलो का, बिलो का मतलब होता है क्षति हो जाना, मतलब कमी हो जाना। तो बिलो टू वंस ईगो, उसके ईगो में कमी हो जाना होता है। तो एक चीज बताइए, is rejection usually blow to one's ego, क्या मना कर देना किसी के ईगो में कमी आ जाती है? अब आप इस सब बात को समझिए तो एक चीज बताइए, किसी के मना करने से is rejection usually blow to one's ego, तो ये तो नो आएगा। क्यों? क्योंकि इस बात को समझिए, देखिए इस बारे में उन्होंने इगोइस्ट और इगोटिस्ट ऐसे बंदों के बारे में पूछा है। तो बोल रहा है कि या अगर वो किसी चीज़ का मना करते हैं तो उन्हें लगता है कि उनके ईगो में कमी आ रही है, तो ये सही बात है, ठीक है, तभी तो वो इगोइस्ट और इगोटिस्ट होते हैं। तो यहाँ राइटर को लिखना चाहिए था कि किन के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, यस हो जाएगा, ठीक है। बिलो माने क्या होता है, कमी आ जाना। दूसरा देखिए, are egocentric people easy to get along with, क्या जो ईगोसेंट्रिक पीपल होते हैं वो easy to get along with, along with का मतलब होता है एक दूसरे के साथ रहना, एलोंग विद मतलब साथ साथ, तो वो आसानी से एक दूसरे के साथ साथ आ जाते हैं। कहाँ आते हैं भैया ईगोसेंट्रिक, तो वो तो अपनी गाता रहता है, तो इसका क्या हो जाएगा, नो हो जाएगा। तीसरा देखिए, does an egomaniac have a normal personality, तो ईगोमेनियक जो बंदा होता है क्या उसकी पर्सनैलिटी नॉर्मल होती है, सादा होती है, कहाँ होती है, वो तो पागलपन दिखाता है, ईगोमेनियक होता है, तो नो हो जाएगा।
अगला देखिए are egomaniac tendency, tendency माने होती हैं प्रवृत्तियाँ। टेंडेंसी मतलब किसी काम को करने की हमारी क्या टेंडेंसी है, प्रवृत्ति क्या है। ये साइन ऑफ मैच्योरिटी, मैच्योरिटी का मतलब होता है परिपक्वता, मतलब आप किसी काम को समझने लग गए हो, आप जिम्मेदारियां लेने लग गए हो, इसका मतलब आप मैच्योर हो गए हो, ठीक है। तो बोला है क्या एगोमेनियक बंदे की जो प्रवृत्ति होती है वो एक मैच्योरिटी बंदे का साइन होता है उसमें, तो कहाँ होता है भैया, वो तो पागलपन दिखाता है बिल्कुल, ठीक है, इससे समझता ही नहीं है किसी को कुछ। अगला देखिए is altruism characteristic of selfish people, क्या परोपकारिता जो होती है वो एक गुण होता है सेल्फिश लोगों का, क्यों होगा भैया, तो नो हो जाएगा, ये तो एल्ट्रुइस्ट का होता है। चलिए आगे मूव करते हैं, अगले क्वेश्चन में मूव करते हैं। तो इसमें ग्यारह ही क्वेश्चन है। चलिए अब देखिए बोला are altruistic tendency common to egoist, तो जो एल्ट्रुइस्टिक लोग होते हैं उनकी जो टेंडेंसी होती है वो आमतौर पर ऐसी होती है घमंडी टाइप, है ना, इगोइस्ट वाली होती है, सेल्फिश वाली होती है, तो कहाँ होती है, तो ये तो नो हो जाएगा, वो तो बढ़िया आदमी होते हैं, ठीक है, वो तो दूसरों का वेलफेयर करते हैं। अब देखिए साथ में देखिए is an alternate plan necessarily inferior, necessarily माने लिखिए आवश्यक रूप से, इन्फेरियर माने होता है खराब, सुपरियर माने अच्छा, इन्फेरियर माने खराब। तो बोला है क्या जो अल्टरनेट प्लान होता है वो आवश्यक रूप से खराब होता है, तो खराब क्यों होगा भाई, वो तो अल्टरनेट प्लान तो बहुत अच्छे होते हैं। इसका मतलब है कि आप एक एक फॉर्मूले से सवाल नहीं कर पा रहे तो आप दूसरा लगा दीजिए, इसका मतलब क्या आपके पास अल्टरनेट फॉर्मूले हैं उस सवाल को सॉल्व करने के लिए, तो वो तो अच्छा होता है। तो ये क्या हो जाएगा, नो, ये कर रहा है, ये बोल रहा है गलत है। अब देखिए does an alternative allow you to some freedom और ऑफ चॉइस, क्या अल्टरनेटिव ये अलाउ करता है आपको कि आपके पास कुछ स्वतंत्रता है किसी चीज़ को चॉइस करने की, तो अल्टरनेटिव माने ही तो चॉइस होता है, तो इसका क्या हो जाएगा, यस। बोला डज अल्टरेशन, अल्टरेशन माने क्या होता है, बदलाव, ठीक है, इम्प्लाई, इम्प्लाई का मतलब लागू करता है, कीपिंग थिंग्स द सेम, तो बोला है कि अल्टरेशन का मतलब ये होता है कि चीज़ें एक जैसी रहें, तो चीज़ें एक जैसी कहाँ, अल्टरेशन माने तो बदलाव होता है, तो ये क्या हो जाएगा, नो। अगला देखिए do excitable people often engage in altercation, तो एक्साइटेबल जो पीपल होते हैं, एक्साइटेबल का मतलब जिन्हें बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, उत्तेजित व्यक्ति जो होते हैं, एक्साइटमेंट में जो आ जाते हैं। इंगेज माने शामिल होता है, शामिल होना, इन अल्टरकेशन माने झगड़ों में शामिल होते हैं उत्तेजित व्यक्ति, तो सीधी सी बात है वही लोग बहुत जल्दी लड़ाई के लिए आतुर होते हैं, तो ये क्या हो जाएगा मेरा, यस हो जाएगा। आगे बोला is your alter ego usually quite similar to yourself, बोला है क्या जो आपका एल्टर ईगो होता है, एल्टर ईगो माने क्या होता है, घनिष्ठ मित्र, यूजुअली मतलब आमतौर पर, क्वाइट मतलब क्यू आई टी, क्वाइट माने होता है पूरी तरह से, इस वर्ड को लिखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सिमिलर टू, सिमिलर टू माने होता है अपने एक जैसा। अब देखिए सिमिलर के साथ हमेशा टू आता है, याद रखो प्रपोजिशन, तो योर सेल्फ मतलब आपके जैसा होता है क्या, तो बिल्कुल, इसलिए तो उसे अल्टर ईगो घनिष्ठ मित्र कहा जाता है। क्लियर। चलिए अगली एक्सरसाइज पे मूव करते हैं।
चलिए इसकी अगली एक्सरसाइज देखते हैं। अब आपको इसमें क्या करना है, इनके आंसर देने हैं, आपको इनके लिए वर्ड बताना है। तो देखिए one word substitution, synonyms, antonyms तो भाई कंप्लीट होने वाले हैं। और देखो ये बुक किस किस में काम आ सकती है, पैसेज में आएगी, क्लोज टेस्ट जो आएंगे उस समय, मतलब पूरी इंग्लिश का ये ब्रह्मास्त्र आपको ही करना पड़ेगा, पनासिया रामबाण औषधि है। देखिए पहला वर्ड देखिए वंस अदर सेल्फ, एक अपना अपने जैसा दूसरा, तो इसका क्या हो जाएगा एल्टर ईगो। एल्टर ईगो मतलब A L T R E G O, ठीक है। अच्छा टू चेंज, टू चेंज मतलब बदलाव, और टू चेंज का क्या है इंग्लिश, तो टू चेंज का क्या है एल्टर, टू चेंज का क्या है एल्टर या फिर एल्ट्रेशन, ठीक है। एल्ट्रेशन माने भी तो बदलाव था। अच्छा अगला आइए a heated dispute, heated dispute, heated माने होता है जोरदार, डिस्प्यूट माने क्या होता है झगड़ा, तो डिस्प्यूट लिखिए, तो हीटेड डिस्प्यूट क्या हो जाएगा एल्टरकेशन हो जाएगा। क्लियर, तो आप लिख लेना है एल्टरकेशन, और आपके पास बुक है तो लिख ही रहा है उसमें सब, मैं आपको हिंदी बता रहा हूँ और समझा रहा हूँ, ठीक है। अगला देखिए excessively morbidly obsessed with one's own life, ठीक है। देखिए इसको देखिए एक्सेसिवली मॉर्बिडली ऑब्सेस्ड, एक्सेसिवली माने अत्यधिक, मॉर्बिडली मतलब एकदम पागलपने से, ऑब्सेशन ये भी पागलपना था, ऑब्सेस्ड रहता है मतलब एकदम जुड़ा रहता है उससे, विद वंस ओन नीड्स, अपनी आवश्यकताओं, अपनी इच्छाओं और अपनी महत्वाकांक्षाओं, एम्बिशंस माने लिखिए महत्वाकांक्षा, मतलब आगे की सोचता रहता है कि भाई ये करूंगा वो करूंगा, डिजायर माने इच्छा, नीड्स माने आवश्यकता। तो आपको बताया था ईगोमेनियक, ठीक है, ईगोमेनियक हो गया। अब देखिए एक चीज समझिए यहाँ पे, ईगोमेनियक तब होता है जब कोई बंदा होता है, यानी कि वन हु ऐसे करके लिखा होता है। अब क्या है आपको यहाँ एडजेक्टिव बताना है, तो क्या हो जाएगा ईगोमेनियकल, यानी ध्यान रखो पीछे एल जुड़ जाए तो वो एडजेक्टिव बन जाते हैं। तो ego mani, E G O M A N I C A L, ठीक है, ego M A N I A C L, egomaniacal. अभी एक चीज़ और समझिए, देखो ईगोमेनियकल और एक था इगोइस्ट और एक इगोटिस्ट। इगोइस्ट माने था सेल्फिश और इगोटिस्ट माने क्या था, जो अपनी अकम्प्लिशमेंट मतलब उपलब्धियों को गाता रहता है। इगोसेंट्रिक क्या था, जो अपने बारे में कहता रहता, मतलब सारा सेंटर उसका अपनी डिजायर और नीड्स पर है। लेकिन जो बहुत ज़्यादा है पागलपन है एकदम, तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसमें मेनिया वर्ड आएगा पागलपन का। अगला देखिए अनसेल्फिश, अनसेल्फिश मतलब जो सेल्फिश नहीं है। मोर इंटरेस्टेड मतलब इंटरेस्ट रखता है। वेलफेयर माने कल्याण में दूसरे लोगों के, अपने से ज़्यादा, तो ये क्या हो जाएगा एल्ट्रुइस्ट हो जाएगा, तो आपको बता चुके हैं। छठा देखिए अटरली इन्वॉल्व, अटरली माने होता है बहुत ज़्यादा, इन्वॉल्व माने शामिल होना, विद वन सेल्फ अपने आप में, सेल्फ सेंटर, तो वही हो गया ईगोसेंट्रिक हो गया, ठीक है। चलिए ए चॉइस मतलब आपके पास चॉइस है, तो चॉइस की मीनिंग क्या थी, अल्टरनेटिव थी। वन सब्सटीट्यूट फॉर अदर्स, बोला एक ऐसा जो सब्सटीट्यूट मतलब दूसरी की जगह पे मैं उसको रख दूं, सब्सटीट्यूट माने होता है बदल के उसको रख देना, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, अल्टरनेट हो जाएगा, अल्टरनेट कर देना। अल्टरनेट कर देना मतलब एक फॉर्मूले से सवाल नहीं निकल रहा, आप उसे सब्सटीट्यूट करके दूसरा फॉर्मूला लगा दीजिए उसमें, ठीक है। चलिए मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये एक्सरसाइज समझ में आई होगी, और समझ में आई है तो इस press the bell icon and share the video, ठीक है। चलिए तो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, और इसी तरह अपना प्यार और समर्थन इस चैनल पे बनाए रखें।